जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद से बॉकलाए पाकिस्तान के समर्थन में चीन दोरा ठेकी पर दी जा रही टेलिकॉम कंपनियों के विरोध में आज स्वदेशी जागरंड मंच के कारे कर्टाओं ने चीन के विरोध में पदशन करती हुए चीन के रास्टपती का प वो चीन के साथ मिलकर बॉर्डर के आज सपास कुछ टेलिकॉम कंपनियों को ठीके पर हायर करते हुए एक बड़ी साज्जिश रश्ट ने की तैयारी में है पूरे देश के अंदर चीन का हम लोग गिरोध करने वाले हैं और इसके साथ साथ भारत सरकार से मांग कर रहे हैं इटैली कम्यूकेशन के शेत्र में और अन्य शेत्र में जो चीन की कंपनिया भारत के अंदर काम कर रही है और करने का प्रयाद कर रही है उनको हम किसी भी कीमत पर भारत में हम यह नहीं करने देंगे जम्मू कश्मीर के अंदर भी 12-13-14 अक्टूबर को जो समिट यहां पर बुलाई गई है बड़ी उसमें भी चीन की कंपनिया नए आये इसके लिए आदनिय परदान मंत्री जी को आज हम लोग क्यापन देने जा रहे हैं और उनसे अनुरोध कर रहे हैं कि आप किसी भी कीमत पर चीन की कंपनियों को भारत में परवेश ना दे तो कि चीन का जो मसला है वो हमेशा बारत का विरोधी रहा है और भी हाली में हमने देखा है कि अकेला चीन पाकिस्तान के सामने खड़ा था पाकिस्तान के समर्तन में खड़ा था बाकि सारी जिसकी चक्तिया भारत के था थी तो किसी भी कीमत पर तुदेशी जागरमंच के कारता यह परदास नहीं करेंगे कि आज यहां चीन की सरकार का और चीन के राजपती का हमने यहां पर मुतला देहन किया है और अभी जिलाविकारी मौते को हम लोग यापन देने जा रहे हैं माने परदान मंत्री जी के नाम